आज से एक हजार साल बाद भी जब 21 सदी की भारत का अध्यन होगा तो उसमें स्वच्च भारत अभियान को जरूर याद किया जाएगा स्वच्च भारत इस सदी में दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे सफल जन भागिदारी वाला जन नेत्रुतों वाला जन आंदोलन है इस मिशन ने मुझे जनता जनार्दन की इश्वर रुपी जनता जनार्दन की साक्षात उर्जा के भी दर्शन कराए है मेरे लिए स्वच्च ताये जन शक्ती के साक्षात का पर्व बन गया है आज मुझे कितना कुछ याद आ रहा है जे अभियान शुरू हुआ कैसे लाखों लाख लोग एक साथ सफाई करने के लिए निकल पड़ते थे शादी व्यां से लेकर सार्व जनिक कारकमों तक हर जगह स्वच्चता का ही संदेश छा गया कहीं कोई बूढ़ी मा अपनी बक्रियां बेच कर सवचालय बनाने की मुहिम से जुड़ी किसी ने अपना मंगल सुत्र बेच दिया तो किसी ने सवचालय बनाने के लिए जमीन दान कर दी कहीं किसी रिटायर्ट टीचर ने अपनी पैंशन दान दे दी तो कहीं किसी फोजी ने रिटायर्मेंट के बाद मिले पैसे स्वच्चता के लिए समर्पित कर दी अगर ये दान किसी मंदिर में दिया होता किसी और समारों में दिया होता तो शायद अख़बारों के हेडलाइन बन जाता और सबतां भर उसकी चर्चा होती लेकिन देश को पता होना चाहिए कि जिनका चहरा कभी टीवी पे चमका नहीं है जिनका नाम अख़बारों की सुर्खियों पर कभी चपा नहीं है ऐसे लक्षावद ही लोगों ने कुछ न कुछ दान करके चाहे वो समय का दान हो या संपत्ति का धान हो इस आंदोलन को एक नई ताकत दी है उड़ जादी है और ये ये मेरे देश के उस चरित्र का परीचे करवाता है